तो दोस्तों देखिए, अगर आप आर्मी की किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो soldier tradesman, GD, clerk, technical या फिर नर्सिंग असिस्टेंट, किसी भी ट्रेड की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप एकदम सही चैनल पर हैं और सही वीडियो को आपने पिक किया है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर 500 क्वेश्चन की दोस्तों एक सीरीज हम चला रहे हैं, जिसका आज ये पार्ट 4 है। हर पार्ट में दोस्तों हम 15 क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं और इसमें मिक्स क्वेश्चंस होते हैं आपके 15 क्वेश्चंस, सॉरी इन 15 क्वेश्चंस में मिक्स क्वेश्चंस होंगे आपके जीके और जीएस के। और ये जो 500 क्वेश्चन है दोस्तों वो मैंने पिछले 5 साल के प्रीवियस ईयर के आपके जो रिटन एग्जाम है उनके क्वेश्चन पेपर में से ढूंढ ढूंढ के आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकाले हैं। तो इस वीडियो में या फिर इसके आगे आने वाले पार्ट्स में जो भी वीडियो में ये जो क्वेश्चंस होंगे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम के लिए, और आपके एग्जाम में 100% आपको इसी 500 क्वेश्चंस में से आपके 30 क्वेश्चंस जीके और साइंस के देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो मेरा नाम है शिवा और आप देख रहे हैं SHIVA ONLINE CLASSES। 45 क्वेश्चन हम दोस्तों डिस्कस कर चुके हैं, आज हम 46 नंबर क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे। और आपको इस वीडियो की दोस्तों पीडीएफ फाइल भी बिल्कुल फ्री में उपलब्ध करा दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 है, in which medium the speed of sound travels the fastest. ध्वनि की गति सबसे तेज किस माध्यम में चलती है? ऑप्शंस हैं गैस, द्रव, ठोस या फिर निर्वात। तो दोस्तों ध्वनि की जो चाल होती है वो सबसे तेज चलती है सॉलिड में, यानी कि ठोस में। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। एक बात और दोस्तों, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताया करें, ठीक है। और वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताएंगे कि आपके 15 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस ठीक थे। क्वेश्चन नंबर 47 है दोस्तों, the hardest form of carbon is. Carbon का सबसे कठोर रूप है। ऑप्शंस हैं हीरा, कोयला, चारकोल या फिर ग्रेफाइट, ठीक है। तो 47 नंबर दोस्तों क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा होगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों कार्बन का जो सबसे कठोर रूप होता है वो होता है डायमंड, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 47 का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, डायमंड यानी कि हीरा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 48, डैक्टाइलोग्राफी डैश का अध्ययन है, ठीक है। Dactylography is the study of. चलिए ऑप्शन हैं आपके फॉरेंसिक, कार्बन डेटिंग, लिखावट या फिर फिंगरप्रिंट। क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी फिंगरप्रिंट। डैक्टाइलोग्राफी दोस्तों किसका अध्ययन है? फिंगरप्रिंट का।
अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 49 और क्वेश्चन नंबर 49 है दोस्तों, lens is made up of, lens dash से बनता है। ऑप्शन है आपके सामान्य ग्लास, पीरेक्स ग्लास, फ्लिंट ग्लास या फिर कोबाल्ट ग्लास। ठीक है, तो दोस्तों लेंस जो होते हैं वो बने होते हैं किससे, जल्दी से कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। लेंस बने होते हैं दोस्तों आपके फ्लिंट ग्लास से। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 49 का सही आंसर कौन सा होगा आपका, ऑप्शन सी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 है दोस्तों, खारे पानी की सांद्रता मापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण है। ऑप्शंस हैं गैल्वेनोमीटर, सेलिनोमीटर, फैथोमीटर और पीएच मीटर। तो क्वेश्चन नंबर 50 का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, यानी कि सेलिनोमीटर। ठीक है, मैं आपको बता चुका हूं और एक बार फिर से रिपीट कर दूं कि ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, तो किसी भी क्वेश्चन को मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं दोस्तों कि ये सभी क्वेश्चंस आपके पिछले पाँच साल के एग्जाम में आ चुके हैं और आपके आने वाले एग्जाम में भी इसी वीडियो में से क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 51 है, the green house effect is mainly due to the increase in atmosphere. ठीक है, ग्रीन हाउस प्रभाव मुख्य रूप से वायुमंडल में वृद्धि की वजह से है, मतलब किसकी वृद्धि की वजह से है। ठीक है, ऑप्शन है आपके नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ओजोन और कार्बन मोनोऑक्साइड। तो क्वेश्चन नंबर 51 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 है दोस्तों, पत्तियों में मौजूद हरे रंग के वर्णक को डैश कहते हैं। ऑप्शंस हैं ब्यूटेन, फाइकोबिलिन, जेंथोफिल या फिर क्लोरोफिल। तो क्वेश्चन नंबर 52 का राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा आपका क्लोरोफिल। क्लोरोफिल के कारण दोस्तों पत्तियों का जो है वो रंग हरा होता है। ठीक है, काफी बार आपके लिए क्वेश्चंस करा चुका हूं। क्वेश्चन नंबर 53 है दोस्तों, inverter is a device which convert. ठीक है, इन्वर्टर एक ऐसा उपकरण है जो परिवर्तित करता है DC to DC, AC to DC, DC to AC या फिर AC to DC, AC to AC के लिए। ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 53 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होगा। इन्वर्टर जो है दोस्तों वो डीसी टू एसी को कन्वर्ट करता है, यानी कि डायरेक्ट डायरेक्ट करंट के लिए एसी में जो है वो कन्वर्ट करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 होगा दोस्तों, पोटेशियम कार्बो कार्बोनेट का सामान्य नाम है। The common name for potassium carbonate is. तो दोस्तों पोटेशियम कार्बोनेट का सामान्य नाम होता है पोटाश। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 54 का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा आपका। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि दोस्तों हमारे चैनल पर डेली रात को साढ़े आठ बजे, सॉरी डेली रात को आठ बजे आपको इस सीरीज के जो है वो वीडियो अपलोड होंगी, तो आप बिल्कुल साढ़े बिल्कुल रात को आठ बजे तैयार हो जाया करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें। ठीक है, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करना है। क्वेश्चन नंबर 54 होगा, दो सौ पचानवे केल्विन का तापमान डैश के लगभग बराबर होता है। ठीक है, तो दो सौ पचानवे केल्विन का तापमान जो होता है दोस्तों वो 71.33 डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। तो क्वेश्चन नंबर 55 का राइट आंसर क्या होगा? Option B. अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर 56 है, what do you get from sugar cane? गन्ने से क्या मिलता है? ऑप्शन है आपके चावल, मक्का, चीनी या फिर मसाले। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि सर ये तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है या बहुत हार्ड है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि इस वीडियो में दोस्तों या आने वाली इसके जो 500 सीरीज की क्वेश्चन की वीडियो है इसमें कोई भी क्वेश्चन मैंने अपनी तरफ से नहीं डाला है। इनमें वही क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किए हैं जो आर्मी के किसी न किसी एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। ठीक है, तो गन्ने से क्या मिलता है? ऑप्शन है आपके चावल, मक्का, चीनी या फिर मसाले। क्वेश्चन नंबर 56 का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा। अगला क्वेश्चन होगा हमारा क्वेश्चन नंबर 57। 57 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarters of World Trade Organization situated? ठीक है, तो 57 नंबर क्वेश्चन के दोस्तों ऑप्शंस हैं जिनेवा, पेरिस, न्यूयॉर्क और बीजिंग। तो दोस्तों डब्ल्यू ओ डब्ल्यू टी ओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो स्विट्जरलैंड में है और कहाँ पर? जिनेवा में। तो क्वेश्चन नंबर 57 का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 है दोस्तों, what is the full form of email? Email का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन हैं आपके दोस्तों electronic mail, electronics mail, ecological mail या फिर इलेक्ट्रिकल मेल। तो क्वेश्चन नंबर 58 का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। ईमेल की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है आपकी इलेक्ट्रॉनिक मेल। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर, इस क्वेश्चन के ऑप्शन ए और बी में केवल एस का अंतर है। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना, इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं इलेक्ट्रॉनिक मेल होती है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपसे एक छोटी सी मैं बात कहना चाहूँगा। मैं आपके लिए इतने मेहनत करता हूँ, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको सेलेक्ट करके लेके आता हूँ, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स ढूंढता हूँ, लेकिन जो आपका रिस्पॉन्स आना चाहिए वीडियो पर वो रिस्पॉन्स आपका नहीं आ रहा है, क्योंकि वीडियो पर आप देख सकते हैं व्यूज़ जो हैं वो बहुत कम आते हैं। तो अपने दोस्तों को भी आप मोटिवेट करिए, हमारे चैनल से जोड़िए और उनके साथ में व्हाट्सअप, फेसबुक या फिर आप जो भी यूज़ करते हैं उनके साथ में हमारे वीडियो का लिंक को जो है वो शेयर जरूर किया करें, और अगर हो सके तो अपने व्हाट्सअप स्टेटस पे इस वीडियो का लिंक जरूर पब्लिश करें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 59 है दोस्तों, with which game is Durand Cup associated? Durand Cup किस खेल से संबंधित है? ऑप्शंस हैं फुटबॉल, टेनिस, क्रिकेट या फिर बैडमिंटन। तो क्वेश्चन नंबर 59 का दोस्तों राइट आंसर होगा ऑप्शन ए फुटबॉल। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 60। और क्वेश्चन नंबर 60 होगा आपका, मुगल वंश की स्थापना किसने की? ऑप्शंस हैं बाबर, हुमायूं, जहांगीर या फिर अकबर। तो दोस्तों मुगल वंश की जो स्थापना की थी वो की थी बाबर ने। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 60 का राइट आंसर क्या होगा? Option A. आज की वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 61 से लेके आगे तक 15 क्वेश्चन हम आपको कल की वीडियो में कराएंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।